मेरे चैनल पर आने वाले <clears throat> सभी दर्शकों और श्रोताओं को मेरा सादर सप्रेम नमस्कार। अंग्रेजों के शासनकाल से अभी तक, यानी 47 तक, उस शासनकाल का पूरे का पूरा इतिहास देखेंगे तो भारत की स्वाधीनता प्राप्ति की दिशा में निरंतर किए गए अभियानों में चार श्रेणियों के प्राणियों ने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। मैंने पहले भी बताया है, क्रांतिकारी, राजनीतिक आंदोलनकारी, उसमें कांग्रेस भी एक संस्था थी, साहित्यकार, कवि, लेखक, पत्रकार और साधु संत महात्मा, इन सब वर्गों का और हर वर्ग का, किसान का, मजदूर का, फौज, आर्मी का बहुत बड़ा, आर्मी का तो बहुत बड़ा योगदान रहा। लेकिन दुर्भाग्य का विषय यह है कि सत्ताधारी राजनीतिक नेताओं ने स्वाधीनता संग्राम में सर्वाधिक महत्व कांग्रेस नाम के राजनीतिक दल को देकर शेष सभी की उपेक्षा कर दी। ऐसी उपेक्षा की कि जैसे और किसी का योगदान ही कोई नहीं है, और जिन्होंने सर्वस्व निछावर कर दिया देश की आजादी के लिए, कहीं कुछ नहीं। और कांग्रेस और कांग्रेस का सत्याग्रह और आंदोलन, जबकि एक भी आंदोलन के कारण अंग्रेज सरकार हिली नहीं थी। पूरा इतिहास देख लीजिए। क्विट इंडिया मूवमेंट में भी, लास्ट आंदोलन में भी, वो भी पूरी तरह से असफल हो गया था। परंतु ये आंदोलन भी एक उसका भाग थे, जहां मैं ये स्वीकार कर रहा हूं। पांच दस परसेंट उस आजादी के अंदर पांच दस परसेंट कांग्रेस के इन आंदोलनों का भी हिस्सा हो सकता है। जिस कांग्रेस को शुरू एक अंग्रेज ने किया, उस दुष्ट राक्षस आताताई ने किया, उस अंग्रेज कलेक्टर इटावा के कलेक्टर ने किया, और उसने किया जिसने उसके पहले कई क्रांतिकारियों को फांसी दिलवाई थी और जेलों के अंदर अत्याचार करके उनको मार दिया था, खत्म कर दिया था।
इस प्रकार के राक्षस के द्वारा शुरू की हुई कांग्रेस, आज एक इटली के माँ बेटे के हाथ में कांग्रेस, उस समय से लेकर आज़ादी के बाद से भी कांग्रेस ने जो तमाशे किए हैं, जो देश को नुकसान पहुंचाया है, इन सबको सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाला नेहरू और उसके बाद जो हुआ, और नेहरू से पहले भी कांग्रेस का इतिहास जो था, मोतीलाल नेहरू भी अंग्रेजों का ही स्पोक्स पर्सन था, स्पॉन्सर्ड था। मैं इसके बारे में कई कुछ आपको दे चुका हूं। अंग्रेजी शासकों ने अठारह सौ सतानवे के स्वाधीनता संग्राम के उपरांत अपने सैनिक और अपने शस्त्रों की शक्ति का उपयोग करके हजारों क्रांतिकारियों की हत्याएं करवाई, उन्हें फांसी दी गई, समाज पर घोर अत्याचार किए गए, अन्याय किया गया। उसके पीछे उद्देश्य क्या था कि समाज में भय और इनका आत्मविश्वास खत्म हो जाए, वो भाव ही जागृत ना हो, और इसी से हमें हमारी सरकार को स्थायित्व मिलेगा। अठारह सौ सत्तावन की उस महान क्रांति ने एक बार हिला के रख दिया था अंग्रेज को। और इसमें एक और तमाशा किया इन्होंने इस क्रांति के बाद, कुछ जो प्रभावशाली लोग थे उनको सुख सुविधाएं दे करके, अलग-अलग पदवियां बांट करके, और कुछ लोग इसी में खुश हो गए, कुछ लोगों को जेल की यातनाएं, कुछ लोगों को हत्याएं, कुछ लोगों के लिए आतंक भय का वातावरण, ये सब चल रहा था। लेकिन इसी बीच में भारत माँ की गोद में से ऐसे समय समय पर वो सपूत जन्म लेते रहे जिनकी चर्चा मैंने कल भी आपसे की थी। और कल दो दिन पहले उस सारी श्रृंखला के अंदर, उस सारी कड़ी में <clears throat> जिन्होंने देश के लिए सर्वस्व निछावर कर दिया, जान हथेली पर रख करके आखिरी श्वास तक जूझते रहे, संघर्ष करते रहे, लड़ते रहे और खप गए, समाप्त हो गए, स्वतंत्रता रूपी महायज्ञ में आहूत हो गए। उस पूरी श्रृंखला के अंदर भी एक नाम जो दो दिन पहले एक पार्ट में मैंने दिया था, परमानंद पंडित, पंडित परमानंद। पंडित परमानंद जी के जीवन का मैंने एक हिस्सा आपके सामने रखा था और किस प्रकार से 1913 में वो गदर पार्टी के आदेश पर वो अमेरिका से जापान गए। अमेरिका कैसे पहुँचे? लाला हरदयाल के पास। और कैसे वो अमेरिका से जापान गए, जापान से जर्मन वो युद्ध के नक्शे लेने के लिए, और वहाँ से वो कैसे वापस आए। वहाँ से फिर <clears throat> तोसामारू शिप के ऊपर, जहाज़ के ऊपर बहुत बड़ा क्रांतिकारियों का दल शस्त्रों के सहित चल पड़ा भारत की ओर। उसमें पंडित परमानंद भी थे। पंजाब के वो क्रांतिकारियों में आकर के जुट गए। वो इक्कीस फरवरी 1915 का रास बिहारी बोस का वो निश्चित किया दिन जब क्रांति होनी थी। वो क्या हुआ वो सारा मैंने इतिहास आपके सामने रखा है। साठ लोगों को, साठ लोगों के ऊपर केस चला, उसमें से सताइस को फांसी दी गई। परमानंद और छब्बीस और साथियों को, सताइस लोगों को फांसी। लेकिन पूरे देश के अंदर जन जागरण और जन विरोध इस ढंग का हो गया कि उन सताइस में से केवल सात लोगों को फांसी दी गई। उन सात सात लोगों को फांसी दी गई और ये जो थे, ये जो थे उन 26 में से 27 में से इन लोगों को काला पानी की सजा भेज दिया गया अंडमान। और काला पानी की सजा के बारे में मैं आपके सामने बहुत कुछ रख चुका हूँ। लेकिन पहले क्या हो रहा था और इनके पहुँचने के बाद क्या हुआ, <clears throat> इनके पहुँचने के बाद क्या हुआ। वीर सावरकर ने एक अपनी आत्मकथा लिखी, ये मराठी में, माझी जन्म ठेप, मेरा आजीवन कारावास। इस नाम से उन्होंने एक अपने ऐतिहासिक ग्रंथ में पंडित परमानंद की निर्भीकता और स्वाभिमान की घटना का जिन शब्दों में वर्णन किया है वो इस प्रकार से है। अंडमान जेल का आयरिश जेलर बारी क्रूरता का प्रतीक, महादुष्ट राक्षस, जुल्मी था, आताताई था, लेकिन झांसी के राठ नाम के गाँव में ये निवासी, ये तरुण परमानंद आजीवन कारावास की सजा के लिए सजा पाकर अंडमान पहुँचा था। उसने एक बार परमानंद को किसी से बात करते हुए, किसने? जेलर बारी ने बात करते हुए देखा और आगे अपना रोब जमाने, हे सीधे खड़े होके बात करो, आप किसी से बात नहीं कर सकते, मेरे से बात करो। इसने परमानंद ने उसको लाइट ले लिया, ध्यान नहीं दिया। जब ध्यान नहीं दिया तो उसने बारी ने दो तीन चार गालियाँ दे दी। जब उसने गालियाँ दी तो ये तुरंत मुड़ा उसकी तरफ और एक दो तीन चार तमाचे जोर से लगा दिए, झड़ दिए। तमाचों के आघात से वो बारी जेलर भागा अपने ऑफ़िस की ओर। पकड़ो, मारो, बचाओ। नहीं, इसको पकड़ो, इसको मारो और मुझे बचाओ। पकड़ो, मारो, बचाओ। चिल्लाते चिल्लाते वो जेल के दफ्तर की तरफ़ दौड़ा। उसकी पिटाई देखकर बाकी जो बॉर्डर थे, वहाँ के सैनिक थे, सिपाही थे, उन्होंने परमानंद को पकड़ा और बुरी तरह से मारा पीटा, होंठ फट गए, रक्त बहने लगा। परमानंद की लाठी डंडों से पिटाई की जाने लगी। जेल की सभी बैरकों में खबर पहुँच गई कि अरे वो जेल का बड़ा जो अपने आप को समझता था तीस मार खां, बारी, उसको एक बम गोले वाले ने, यानी इनका क्रांतिकारी का नाम क्या था, बम गोले वाले, बम गोले वाले क्रांतिकारी ने पीटा है। जेल सुपरिटेंडेंट भागा भागा पहुँचा, उसने परमानंद को बैंतों से, डंडे से पीटे जाने का आदेश दिया। परमानंद जी को रस्सी से बाँध दिया गया और घेर कर बैंतों से पिटाई की जाने लगी। युवक का शरीर लहूलुहान हो गया, मांसपेशियाँ छिल गईं, चमड़ी उधड़ गई, मगर उस वीर के मुख से उफ तक नहीं निकली। पहली बार परमानंद द्वारा बारी की गई, बारी की की गई पिटाई से उसका रूप जो था बारी का जेल में जो बना हुआ था, एक आतंक और भय का प्रतीक बना हुआ था, वो कम हो गया था। और तमाम बंदियों ने, जो बंदी थे वहाँ पर, उनकी निगाह में परमानंद का कद बहुत ऊँचा हो गया था, इज़्ज़त बढ़ गई थी। अरे बाप रे, इस राक्षस के साथ टकराने वाला कोई आ गया। वह जेल के हीरो के रूप में उसका आदर किया जाने लगा पंडित परमानंद का। ये वीर सावरकर लिख रहे हैं अपनी आत्मकथा में। जेल के कुछ कैद बंदियों ने जेल सुपरिटेंडेंट से कहा, भाई देखो, तुमने गालियाँ निकाली इसलिए ये सब हुआ, तुम गाली निकालना बंद करो। और फिर उसने भी, जेलर ने भी पहले तो थोड़ा सा ऐसे कुछ अपनी गर्दन अकड़ा के बोलना था उसको, लेकिन बोलते बोलते आखिर में कहने लगा, उसने महसूस कर लिया, सॉरी कह दिया कि नहीं मैं अब गाली नहीं निकालूँगा, किसी बंदी को गाली ना दें, नहीं दूँगा। इस प्रकार पंडित परमानंद की अंडमान जेल में हमेशा धाक बनी रही।
उन्हें तेईस वर्षों के बाद अंडेमान की तेईस वर्ष, तेईस दिन बहुत होते हैं भाई सजा के अंडेमान की। तेईस वर्षों के बाद अंडेमान से मुक्त किया, काला पानी से मुक्त करके घर नहीं भेजा। साबरमती जेल में आठ वर्षों तक नजरबंद रखा गया। साबरमती जेल में आठ वर्षों तक नजरबंद रखा गया। और साबरमती जेल में उस समय आ, कई नेताओं से भी उनका मेल हुआ। तीस वर्ष के लंबे जेल जीवन से मुक्त होने पर मुंबई में उनके सम्मान का एक विशाल आयोजन किया गया। लेकिन परमानंद जी ने ये कहकर वो अभिनंदन कार्यक्रम जो था वो पत्र लेने से इनकार कर दिया, इनविटेशन। और क्या बोले? मैं घायल और पराजित सिपाही की तरह जेल से मुक्त होकर आया हूं, इसलिए मुझे सम्मान प्राप्त करने का कोई अधिकार नहीं है। अरे बाप रे, क्या सब, क्या स्वाभिमान रहा होगा। ये पराजित होके नहीं आए थे भाई, ये आजीवन संघर्ष करते रहे, कहीं गिरे नहीं, डिगे नहीं, फिसले नहीं, झुके नहीं, रुके नहीं, कहीं सर नहीं झुकाया स्वाभिमान के साथ। और उस जेल के अंदर इतिहास बदला, काले पानी की जेल में उस दुष्ट राक्षस को जमीन पर लाया और बाकी कैदियों के सामने फिर उसने उसके बाद उस प्रकार का अत्याचार या गाली कम से कम नहीं दी होगी। इतना इसने, इतना सारा वीरतापूर्वक करने वाला झांसी के राठ नाम के गांव का ये क्रांतिकारी आजीवन किस प्रकार से आखिर के समय में भी तीस वर्ष की, तेईस वर्ष की काला पानी और आठ वर्ष का साबरमती का नजरबंदी, उसके बाद निकलने पर अभिनंदन नहीं करवाया, अभिनंदन समारोह में भाग नहीं दिया। और आज़ादी के बाद कुछ कांग्रेसियों ने जो कई बार कुछ थोड़ा बहुत आंदोलन में गए होंगे, सत्याग्रह किया होगा, उनकी पेंशनें लगी, उनको पेंशन दी गई स्वतंत्रता सेनानी कह करके। स्वतंत्रता सेनानी का जिन लोगों ने असल में काम किया सैनिक बनकर, उनको कहीं इतिहास में नहीं लाया गया, कहीं पढ़ाया नहीं गया। और जो साधारण पता था कि भाई कुछ नहीं होना और जाएंगे उसी दिन या दूसरे दिन वापस आ जाएंगे, इस प्रकार का पंडित Parma Nand जी जैसे महान क्रांतिकारी का आप अंतिम यात्रा का मैं वर्णन, ये वर्णन मैं नहीं कर रहा, ये वर्णन क्रांतिकारियों के सम्राट वीर सावरकर अपनी आत्मकथा में, अपनी आत्मकथा में कर रहे हैं। इस प्रकार के महान क्रांतिकारी के साथ ही, इन शब्दों के साथ ही आ, मैं इन महान क्रांतिकारी के जो जीवन का वर्णन मैं आपके सामने कर रहा था, इसका पार्ट टू के लिए इस महान क्रांतिकारी को श्रद्धा सुमन भेंट करता हुआ मैं अपनी वाणी को यहीं विराम दे रहा हूँ। फिर स्मरण करा रहा हूँ, याद करा रहा हूँ कि कितने महान क्रांतिकारियों ने कितने कष्ट सहे, जीवन तक दे दिए, कितनी यातनाएं सही, फांसी के तख्ते पर झूल गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद उनको मरवा दिया गया होलसेल में, बड़े पैमाने पर, युद्ध बहुत बड़े पैमाने पर, बड़ी संख्या में गांव के गांव जला दिए गए। अगर अठारह सौ सत्तावन के बाद की घटनाओं का और उस संघर्ष का और उस अत्याचारों का अगर मैं वर्णन करने लगूं तो उसके ऊपर कम से कम सौ वीडियोस अलग से बनेंगी। अभी मेरा लक्ष्य है उन महान क्रांतिवीरों को आपके सामने लाने का जिनको इतिहास में कहीं सामने नहीं लाया गया। अगर ये मेरा प्रयास आपको अच्छा लग रहा है कि मैं ये करता रहूं और ये अच्छा लग रहा है, उन अज्ञात, उन अल्पज्ञात, उन असंख्य हुतात्माओं को हम इस बहाने स्मरण कर रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं और आज की इस पीढ़ी तक उनको पहुंचा रहे हैं ताकि वो प्रेरणा बनी रहे और भारत माँ की गोद से हमेशा ही क्रांतिकारी जो है वो जन्म लेते रहे। आज जो चुनौतियां हैं, आज भी बहुत से गद्दार हैं, पहले भी गद्दारों के कारण ही हम गुलाम हुए हैं, आज भी वो बहुत से गद्दार आपको अलग-अलग चैनल्स के ऊपर अलग-अलग दिख जाएंगे, शाम को नौ बजे के चैनल में, आठ बजे के चैनल में, पाँच बजे के चैनल में सब दिख जाएंगे। उनकी पहचान करना ज़रूरी है और उनको घेर कर उनको, उनकी औकात दिखाना ज़रूरी है और उनके लिए कानून बनने चाहिए। ये नीचे से प्रेशर जाना चाहिए देश के सज्जन और देशभक्त लोगों का। अगर पर्याप्त कानून है देशद्रोहियों के लिए तो उनको लागू करो, अगर नहीं है तो कानून बनाओ। इसी बात के साथ मुख्य रूप से उन सब महान क्रांतिकारियों का स्मरण करने का ये चैनल आप तक पहुंच रहा है। मेरा ये प्रयास अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप इस चैनल को लाइक करिए, इसको शेयर करिए, इसको सब्सक्राइब करिए। नमस्कार, जय भारत।